तो आज का वीडियो बहुत ही बेहतरीन होने वाला है, बहुत ही नॉलेजेबल होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इस इमेज की जो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। नहीं समझे? कोई बात नहीं, मैं समझाता हूँ। तो अभी तक हम लोगों ने Code Eater चैनल पे बहुत सारी टेक्नोलॉजीज पढ़नी, राइट। हम लोगों ने पढ़ा blockchain के बारे में, हम लोगों ने पढ़ा truffle के बारे में, infura के बारे में, ganache के बारे में, geth के बारे में, alchemy के बारे में, metamask के बारे में, मतलब हम लोगों ने बहुत सारी टेक्नोलॉजीज के बारे में Code Eater चैनल पे पढ़ा, राइट। बट कभी भी इन सारी टेक्नोलॉजीज को हम लोगों ने कंबाइंड वे में किस तरह से यूज होती हैं इसके बारे में नहीं समझा, राइट। हम लोगों ने नहीं समझा कि किस तरह से एक नॉर्मल से दिखने वाला हमारा ये प्यारा सा कंप्यूटर इतना पावरफुल नोड बन जाता है ताकि वो दुनिया भर के जितने भी नोड्स हैं उनसे इंटरैक्ट कर सके। इस तरह की चीज़ों को कभी भी हम लोगों ने डीपली नहीं समझा। और इस चीज़ में इस चीज़ में infura, alchemy, truffle, ganache, इन सारी टेक्नोलॉजीज का क्या यूज होता है, क्या रोल होता है, आज हम लोग इस चीज़ के बारे में भी बहुत ही डीप में समझने वाले हैं। तो I hope आप इस वीडियो को लेकर एक्साइटेड हो, मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं, और आगे बढ़ने से पहले लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो आइए शुरू करते हैं। तो अगर हम बात करें हमारे कंप्यूटर की, राइट, ये हमारा एक प्यारा सा छोटा सा कंप्यूटर है जो कि एक रियल वर्ल्ड का पार्ट है, ठीक है। और वहीं पे हमारी ये क्यूट सी blockchain है जो कि एक blockchain वर्ल्ड का पार्ट है। अब जो हमारा ये प्यारा सा कंप्यूटर है वो इस blockchain वर्ल्ड की इस blockchain से इंटरैक्ट करना चाहता है। तो मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, क्या ये इंटरैक्ट कर सकता है? क्या यहाँ पे हमारा ये प्यारा सा कंप्यूटर इस प्यारी सी blockchain के साथ इंटरैक्ट कर सकता है, बातें कर सकता है? तो आंसर है नहीं, वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकता। अगर हमारे इस प्यारे से कंप्यूटर को इस blockchain के साथ इंटरैक्ट करना है तो उसको ज़रूरत पड़ती है एक सॉफ्टवेयर की। और वो सॉफ्टवेयर क्या है? वो सॉफ्टवेयर होता है हमारा क्लाइंट, ठीक है। जैसे ही हम ये क्लाइंट अपने सिस्टम पे, अपने कंप्यूटर पे इंस्टॉल करते हैं, और वो क्लाइंट क्या हो सकता है, गो या पैरिटी। जब हम बात, ये जो हम लोग बात कर रहे हैं ethereum के टर्म्स में बात कर रहे हैं, अगर हम बात करें बिटकॉइन के कम टर्म्स में तो उसके लिए बिटकॉइन के सॉफ्टवेयर होता है। तो गो और पैरिटी काफ़ी ज़्यादा फेमस सॉफ्टवेयर हैं जो कि आप अपने कंप्यूटर पे इंस्टॉल करते हो, और जैसे ही आप ये क्लाइंट सॉफ्टवेयर अपने सिस्टम पे इंस्टॉल करते हो आप बन जाते हो नोड। अब ये नोड जो है आप बाहरी दुनिया के लिए तो नोड कहलाते हो, मगर अपनी कंप्यूटर की दुनिया में या फिर अपने इंटरनल दुनिया में अपनी कंप्यूटर की आपको कहा जाता है ethereum वर्चुअल मशीन। अब ये ethereum वर्चुअल मशीन क्या करती है? ये ethereum वर्चुअल मशीन आपको दो चीज़ें प्रोवाइड करती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप blockchain वर्ल्ड से कम्युनिकेट करना चाहते हो। पहला है हमारा स्टेट और दूसरा है हमारा mempool. स्टेट क्या है? स्टेट आपका एक डेटाबेस है, क्योंकि जब आप बात करते हो blockchain से कम्युनिकेशन करने की तो blockchain आपको अपने कंप्यूटर पे स्टोर करनी होती है। मतलब जितनी भी दुनिया में मतलब जितनी भी बड़ी blockchain इस दुनिया में अभी तक बन चुकी है वो पूरी की पूरी blockchain आपको अपने कंप्यूटर पे स्टोर करनी होती है। और ये वो कहाँ पे स्टोर होती है? वो स्टोर होती है आपके स्टेट में।
Mempool वो एरिया होता है जहां पे आपके ट्रांजैक्शन स्टोर होते हैं। तो लेट्स से अगर आप कोई ट्रांजैक्शन करते हो तो वो ट्रांजैक्शन कहाँ पे स्टोर होता है? वो ट्रांजैक्शन स्टोर होता है इस mempool में। और माइनर्स इसी mempool से सारे ट्रांजैक्शंस को उठाते हैं जब उनको blockchain को माइन करना होता है। और वैसे मैंने इसके बारे में, mempool के बारे में एक बहुत ही डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में या आई बटन में लिंक शेयर कर दूंगा, आप वहां से इसको देख सकते हैं। वहां पे मैंने mempool के बारे में और भी डेप्थ में बताया है। तो ये स्टेट क्या है? स्टेट हमारा blockchain का डेटाबेस है, मतलब कि जो भी blockchain में ब्लॉक्स आ रहे हैं, जितनी भी अभी तक ब्लॉक्स बन चुके हैं, वो सारी चीज़ें हमारे स्टेट में स्टोर होती हैं। Mempool वो एरिया होता है जहाँ पे जो भी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं ऑल ओवर the world, वो इस mempool में स्टोर होते हैं। तो इस तरह से एक नॉर्मल कंप्यूटर हमारा एक नोड बन जाता है, जिसके थ्रू अब वो blockchain वर्ल्ड से ईजिली कम्युनिकेट कर सकता है, वो वहाँ पे डेटा सेंड कर सकता है और वहाँ से डेटा ले भी सकता है। और साथ ही साथ जितने भी इस दुनिया में नोड्स हैं ऑल ओवर the world, जहाँ जहाँ भी वो नोड्स हैं, उन सारे नोड्स के साथ वो क्या कर सकता है, कम्युनिकेट कर सकता है। तो इस तरह से आपका एक नोड वर्क करता है। तो चलिए इसका एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। तो इसके एग्जाम्पल को समझने के लिए मैं आ गया हूँ अपने ही एक वीडियो पे जिसको मैंने बनाया था geth के ऊपर। तो इसके एग्जाम्पल को समझने के लिए ही मैं तो इसके एग्जाम्पल को समझने के लिए ही मैं आ गया हूँ अपने एक वीडियो पे what is geth। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग उसको ज़रूर से देखिएगा। यहाँ पे हम लोग एक ओवरव्यू लेंगे कि यहाँ पे मैंने किया क्या था। तो सबसे पहले मैंने क्या किया था, अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैंने एक geth सॉफ्टवेयर को अपने सिस्टम पे इंस्टॉल किया था। जैसे ही मैंने geth सॉफ्टवेयर को अपने सिस्टम पे इंस्टॉल किया, यहाँ पे आप देखोगे कि इस geth ने जो हमारा नोड, मतलब ये जो हमारा सॉफ्टवेयर था, हमारा जो एक क्लाइंट था, उसने क्या किया, और लोगों से रीच आउट करना शुरू कर दिया, मतलब कि वो मेन नेट से कनेक्ट करना शुरू कर देता है। और उसके बाद अगर मैं थोड़े से स्टेप के आगे मैं जाऊँ, यहाँ पे मैंने वैसे बताया है कि geth कैसे वर्क करता है, ये वीडियो बहुत ही अच्छा था, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो ज़रूर से देखिएगा। यहाँ पे अगर आप आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, अपने पीयर्स के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। देख रहे हैं आप, लुकिंग फॉर पीयर्स। तो इस स्टेप पे हम लोग बेसिकली क्या कर रहे हैं, हम लोग अपनी जो हमारी नोड बनी है, अब वो नोड क्या कर रही है, ऑल ओवर the world जितनी भी नोड्स हैं, जो भी हैं, जहां जहां भी हैं, उन सबसे कनेक्ट करने की कोशिश कर रही है। तो ये हमारी एक चीज़ हो गई। और एक चीज़ लास्ट आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि यहाँ पे आप देखोगे मैंने दिखाया था कि किस तरह से हमारी जो मतलब geth है, जब हम लोगों ने geth को इंस्टॉल किया और geth को हम लोगों ने स्टार्ट किया, उसके बाद दुनिया भर में जितनी भी blockchain थी वो हमारे सिस्टम पे इस तरह से फाइल के फॉर्मेट में इंस्टॉल होने लगी। और ये सब कहाँ पे हो रहा था, ईवीएम में हो रहा था। ईवीएम मतलब कि हमारे geth क्लाइंट जो हमें एक एक्सेसिबिलिटी देता है ईवीएम की, और ईवीएम में जो हम लोगों ने स्टेट डेटाबेस के बारे में पढ़ा उसी में ये सारी चीज़ें हो रही थी। तो इस तरह से ही आपकी ये ओवरऑल नोड वर्क करती है। और डेफिनेटली अगर आप लोगों ने ये वाला वीडियो नहीं देखा है what is geth, बहुत ही बढ़िया वीडियो है, इसको ज़रूर से देखिए। इससे मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से बताया कि किस तरह से आप अपनी खुद की blockchain क्रिएट कर सकते हो। तो हम लोगों ने ये तो समझ लिया कि आखिर में हमारी नोड बनती कैसे है। अब बात करते हैं कि यहाँ पे truffle, infura, alchemy, इन सारी चीज़ों का यूज़ कहाँ पे आ जाता है। तो आइए इसके बारे में बात करते हैं। तो शुरू करते हैं हमारी truffle के साथ। तो truffle क्या है? Truffle एक टूल है जो कि हर एक blockchain developer को आना चाहिए, चाहे वो truffle हो या हार्ड हैट हो, मतलब ये एक ऐसा टूल है जो कि हर एक blockchain developer को आना चाहिए। और truffle हमें प्रोवाइड करता है truffle console.
ये truffle console क्या है? जब भी आप truffle इंस्टॉल करते हो तो आप कमांड लाइन पे जाके अगर truffle console लिखते हो तो उसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, आप अपनी वेब थ्री एपीआई के साथ इंटरेक्ट कर सकते हो। मतलब एक तरह से आप Web3.js का जो भी कोड है, राइट, जो हम लोग के Web3.js का कोड होता है, अभी ये Web3.js के अगर आपको नहीं पता तो आपको Web3.js वाला मेरा वीडियो देखना पड़ेगा। इस वीडियो में हम लोग इतनी डिटेल में Web3.js के बारे में बात नहीं करेंगे। अब इस वेब थ्री एपीआई के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, इस वेब थ्री एपीआई के थ्रू हम लोग अपनी लोकल blockchain जो कि ganache है उससे बात कर सकते हैं, या तो जो हमारी रियल blockchain है, मतलब जो हमारी नोड के पास प्रेजेंट होती है, उससे भी बात कर सकते हैं, इंटरेक्ट कर सकते हैं। तो हो सकता है आपके मन में ये क्वेश्चन आए, तो मतलब क्या truffle को हम लोग सिर्फ और सिर्फ एक नोड में ही इंस्टॉल कर सकते हैं कि एक नॉर्मल कंप्यूटर में भी हम लोग truffle को इंस्टॉल कर सकते हैं? तो इसका आंसर ये है कि आप truffle को एक कंप्यूटर, एक नॉर्मल कंप्यूटर में भी इंस्टॉल कर सकते हो। मतलब जैसे कि अभी तक हम लोगों ने जितने भी Code Eater चैनल पे जो भी Videos देखे, जो भी डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन बनाई, जो भी truffle इंस्टॉलेशन किया, वो एक नॉर्मल कंप्यूटर था, कोई हम लोगों ने नोड नहीं बनाया था अपनी कंप्यूटर को, राइट। हम लोग सिंपली अपने truffle को इंस्टॉल कर रहे थे और ईजिली उसके थ्रू हम लोग क्या कर पा रहे थे, blockchain के साथ इंटरेक्ट कर पा रहे थे। इसी तरह से आप चाहो तो एक नोड पे भी, मतलब आपने एक नोड इंस्टॉल की हुई है, आपने अपने कंप्यूटर को एक नोड बनाया हुआ है, वहाँ पे भी आप truffle का यूज़ कर सकते हो, उसकी भी कोई इशू नहीं है। बट एक चीज़ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे जानना, वो ये है कि जब भी आप truffle को इंस्टॉल करते हो और वेब थ्री एपीआई के थ्रू, मतलब आप blockchain के साथ बात करते हो, तो यहाँ पे आप देखोगे हम लोगों ने वेब थ्री एपीआई के थ्रू ganache से तो बात कर ली, राइट। हम लोग यहाँ पे वेब थ्री एपीआई के थ्रू ganache से डायरेक्ट बात कर सकते हैं, मगर आप इस वेब थ्री एपीआई के थ्रू डायरेक्टली किसी नोड से बात नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि नोड से बात करने के लिए अगेन वही वाला कॉन्सेप्ट आता है ना कि हमें अगर नोड से किसी बात करना है तो हमें अपने कंप्यूटर को क्या बनाना पड़ेगा, एक नोड बनाना पड़ेगा। और यहीं पे कॉन्सेप्ट आ जाता है आपके infura का, या फिर मैं कहूँ alchemy का। दोनों ही एक चीज़ें हैं, दोनों का फंक्शनिंग एक जैसा ही है। तो आइए इन दोनों के बारे में बात करते हैं। तो अगर आपने truffle एक नॉर्मल कंप्यूटर में इंस्टॉल किया हुआ है, मतलब कि एक लैपटॉप में इंस्टॉल किया है जिसको जो कि एक नोड नहीं है, तो उस केस में अगर आप एक नोड के साथ बात करना चाहते हो, ठीक है, जो कि नोड एक दूसरी जगह पे प्रेजेंट है, आप उससे बात करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको alchemy या फिर infura का यूज़ करना पड़ेगा। ये infura या alchemy क्या करेंगे, आपके बिहाफ पे, आपके कंप्यूटर के बिहाफ पे इस नोड के साथ इंटरेक्ट करेंगे। तो इससे फ़ायदा क्या हुआ, इससे फ़ायदा ये हुआ कि हमें अपने कंप्यूटर को नोड नहीं बनाना पड़ा, मतलब हमें वो जो टेराबाइट्स अमाउंट ऑफ डेटा है अपने सिस्टम पे इंस्टॉल नहीं करना पड़ा, ताकि हम लोगों को, मतलब ताकि हम लोग एक नोड के साथ बात कर सके। सिंपली alchemy या फिर infura को हम लोगों ने इंस्टॉल किया और उसके थ्रू ही हम लोगों ने क्या किया, नोड के साथ बातचीत कर ली। अगर आप लोगों ने मेरे truffle वाले कोर्स को फॉलो किया है, अगर आप लोगों ने मेरे हार्ड हैट वाले कोर्स को फॉलो किया है, तो आप लोगों ने देखा होगा जब भी हम लोग कोई डिप्लॉयमेंट रॉबसन टेस्ट नेटवर्क पे करते थे या फिर रिंकी भी टेस्ट नेटवर्क पे करते थे, जो कि एक्चुअली में एक टेस्ट नेटवर्क है, मगर तब भी वहाँ पे नोड्स वर्क कर रही है, राइट, टेस्ट नेटवर्क पर ही एक नोड्स वर्क कर रही है, तो उनसे बात करने के लिए हम लोग या तो एल्केमा, alchemy पे जाते थे या फिर infura पे जाते थे। तो हम लोग alchemy या फिर infura के एंड पॉइंट का यूज़ करते थे और उसी के थ्रू हम लोग क्या करते थे, रॉबसन या फिर रिंकी बी टेस्ट नेटवर्क से बात करते थे। इसको भी हम लोग प्रैक्टिकली चल के देख सकते हैं। तो ये हमारी truffle कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, जहाँ पे हम लोग क्या करते थे, रॉबसन के लिए जब हम लोग रॉबसन टेस्ट नेटवर्क पे डिप्लॉयमेंट करना होता था तो वहाँ पे हमें या तो infura या फिर आपकी alchemy की एपीआई की की ज़रूरत पड़ती थी ताकि हम लोग ये डिप्लॉयमेंट कर सकें। तो ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझना कि जब भी आप एक नॉर्मल कंप्यूटर से किसी भी नोड से बात करना चाहोगे, या तो आप अपने कंप्यूटर को खुद एक नोड बनाओ या फिर आप infura या फिर alchemy जैसी एपीआई की का यूज़ करके, एंड पॉइंट से यूज़ करके आप उस नोड से बात करो। तो यही यूज़ होता है हमारे alchemy का या फिर हमारे infura का। और यही चीज़ अगर हम लोग बात करें ganache के केस में कि अगर हमें truffle से ganache के थ्रू में बातचीत करानी है तो क्या ये हम लोग करा सकते हैं? तो हाँ, आप बिल्कुल करा सकते हो, डायरेक्टली करा सकते हो। इसके लिए आपको कोई alchemy या फिर infura की जरूरत नहीं पड़ती है। और इसका रीज़न ही बहुत ही सिंपल है, क्योंकि ganache एक लोकल blockchain है जो कि आपके ही सिस्टम पे है, राइट। ganache कोई सिमुलेशन नहीं है जो कि आपके मेन नेट के, लाइक जैसा हमारा मेन नेट होता है वैसे ही हमारा टेस्ट नेट बनाया जाता है, राइट। ये चीज़ मैंने आपको बताई हुई है, मेन नेट और टेस्ट नेट में जब मैंने डिफरेंस बताया था तो ये चीज़ मैंने बताई थी, राइट। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप वो देख सकते हो। मगर ganache क्या है, ये कोई हमारा सिमुलेशन नहीं है हमारे मेन नेट का। ganache सिर्फ हमारा काम ईजी करता है कि भाई हमारे blockchain एक, एक मतलब एक लोकल blockchain हमारे सिस्टम पे है जिसके थ्रू हम लोग तुरंत तुरंत अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को टेस्ट कर सकते हैं। तो इस केस में क्या होता है कि हमें कोई infura या alchemy जैसी एपीआई की की जरूरत नहीं पड़ती है। मगर वहीं पे अगर हमें किसी टेस्ट नेट से बात करनी है या फिर हमें किसी मेन नेट में जो नोड है उससे बात करनी है, उस केस में हमें alchemy या फिर infura जैसी एपीआई की की जरूरत पड़ती है। क्षितिज, ये चीज़ें तो मैं समझ गया कि भाई हमें नोड से जब भी बात करनी है तो हमें alchemy या फिर infura की यूज़ करना पड़ेगा या फिर हमें अपने आप को नोड बनाना पड़ेगा। बट इन सारी चीज़ों में आखिर में ये metamask कहाँ से घुस जाता है, इसकी कहाँ पे ज़रूरत पड़ती है? हमने तो इसका कभी मतलब इसको क्यों यूज़ कर रहे हैं हम लोग metamask को, इसका क्या मतलब है? तो एक्चुअली में अगर आप metamask का यूज़ देखोगे तो एक्चुअली में metamask का सिंपली यूज़ होता है सिग्नेचर को, मतलब अपने ट्रांजैक्शन को साइन करने के लिए। मतलब कि अब ये चीज़ हम लोग वैसे एग्जाम्पल के थ्रू भी देखेंगे तो अभी परेशान मत होना, मैं इसको बताऊंगा सिग्नेचर का क्या मतलब है। जब भी आप कोई ट्रांजैक्शन करते हो, लेट्स से आपने अपने फ्रेंड को कुछ ईथर भेजे, ठीक है, तो उस केस में आपको अपने वॉलेट से ट्रांजैक्शन करना होता है और आप वो ट्रांजैक्शन को साइन करते हो कि भाई ये मेरी प्राइवेट की से किया गया सिग्नेचर है, मतलब मैं इसको एक तरह से ऑथेंटिसिटी देता हूं, ये जो ट्रांजैक्शन है ये मैं कर रहा हूं, क्योंकि ये ट्रांजैक्शन मैंने किया है, तो यही चीज एज अ सिग्नेचर वर्क करता है आपके ट्रांजैक्शन के लिए, ठीक है। तो ये मेन यूज होता है, मतलब एक तरह से कहूँगा ये एक सबसे ज्यादा, मतलब यही metamask का सबसे इंपॉर्टेंट यूज है। बट metamask को हम लोग और भी तरीकों से यूज करते हैं। हम लोग metamask को यूज करते हैं डायरेक्टली किसी नोड से इंटरैक्ट करने के लिए, तो ये भी चीज़ हम लोग metamask के थ्रू कर सकते हैं। तो आइए इन दोनों ही चीज़ों का एक एग्जाम्पल देखते हैं, फिर इसको और क्लियर करेंगे कि एक्चुअली में metamask और क्या-क्या चीज़ें कर सकता है और ये सारी चीज़ें वो कैसे कर पाता है। ओके, तो हम लोग आ गए हैं यहाँ पे अपनी रिमिक्स आईडी पे। अगर मैं रिमिक्स आईडी पे जाऊँ और यहाँ पे डिप्लॉयमेंट वाले प्रोसेस पे जाऊँ तो ये हमारा एक बहुत ही छोटा सा कॉन्ट्रैक्ट है, अगर आप देखोगे एक स्टोरेज कॉन्ट्रैक्ट है, और मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ इंजेक्टेड वेब थ्री। तो जैसे ही मैं करूँगा तो यहाँ पे हमारा metamask ओपन हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैंने अपना पासवर्ड डाल दिया है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो अब ये अकाउंट जो है हमारा, ये अकाउंट आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब मैं जैसे ही यहाँ पे डिप्लॉय पे क्लिक करूँगा तो आप देखना क्या होगा, हमारा यहाँ पे metamask ओपन हो गया।
अब ये जो चीज़ हो रही है, अब यहाँ पे इनसफिशिएंट फंड्स है मेरे पास, आई बिलीव कम पड़ जा रहे हैं फंड्स, ठीक है कोई बात नहीं। अगर यहाँ पे फंड्स होते तो मैं यहाँ पे इसे कंफर्म करता, और जैसे ही मैं यहाँ पे इसे कंफर्म करता तो हमारा एक ट्रांजैक्शन होता, राइट। और वो जो ट्रांजैक्शन होता वो हमारे metamask के वॉलेट के थ्रू ही होता। मतलब कि एक तरह से हम लोग metamask के थ्रू उस पे, उस ट्रांजैक्शन पे एक सिग्नेचर करते हैं कि भाई ये ट्रांजैक्शन मैंने किया है। तो पहली चीज़ तो metamask ये करता है। दूसरी चीज़ अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं क्या कर रहा हूँ, मेरा ये नॉर्मल एक कंप्यूटर है, एक नॉर्मल एक सिस्टम जो मैं चला रहा हूँ, और मैं इस नॉर्मल सिस्टम को, मतलब इस नॉर्मल कंप्यूटर को के थ्रू मैं रॉप्स्टिन टेस्ट नेटवर्क पे अपने इस स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय कर पा रहा हूँ, राइट। समझ रहे हो यहाँ पे क्या हो रहा है? मतलब एक नॉर्मल सा कंप्यूटर जो कि बिल्कुल भी नोड नहीं है, मैं रॉब मतलब metamask के थ्रू इसको क्या कर पा रहा हूँ, कनेक्ट कर पा रहा हूँ रॉप्स्टिन टेस्ट नेटवर्क से। तो metamask यहाँ पे भी हमारे लिए हेल्पफुल होता है, और यही चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि metamask का यूज़ करके आप डायरेक्टली एक नोड से इंटरेक्ट कर सकते हो, क्योंकि भाई जब आप डिप्लॉयमेंट कर रहे हो तो एक तरह से आप क्या कर रहे हो, किसी टेस्ट नेटवर्क पे, जैसे रॉप्स्टिन टेस्ट नेटवर्क है जहाँ पे कई सारे नोड्स हैं, तो आप वहाँ पे बातचीत कर रहे हो। तो ऐसा metamask कर कैसे पाता है, इसके बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि हो सकता है आप लगे कि यार तो फिर हम लोग infura और alchemy की हमें ज़रूरत ही नहीं है, हम लोग डायरेक्टली metamask पे यूज़ करेंगे, मगर ऐसा है नहीं। अगर आप ध्यान से देखोगे तो metamask at the end use करता है आपके infura का ही। ये एक्चुअली infura की वेबसाइट पे दिया हुआ है, उनके एफएक्यू सेक्शन में दिया है। अगर आप उसको पढ़ोगे तो आप देखोगे does every dApp that uses MetaMask rely on Infura. तो यहाँ पे उन्होंने क्वेश्चन किया है कि metamask by default uses Infura, मतलब कि metamask बिहाइंड द बैक, मतलब उसके बैकएंड पे एक्चुअल में infura का ही वो यूज करता है ताकि वो कम्युनिकेशन कर सके हमारे इस टेस्ट नेट से या फिर जो मेन नेट पे जितने भी नोड्स हैं। आई होप ये चीज़ समझ में आ रही होगी कि मैं क्या कह रहा हूँ। और metamask किस तरह से ट्रांजैक्शन को साइन करता है उसका एग्जांपल आप यहाँ truffle कॉन्फ़िगरेशन डॉट फाइल से भी देख सकते हैं, डॉट जेएस फाइल से भी देख सकते हैं, जहाँ पे हम लोग दो चीज़ें प्रोवाइड करते थे जब भी हमें रॉप्स्टिन टेस्ट नेटवर्क पे अपने इस स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को, जो भी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट हमने बनाया उसको डिप्लॉय करना होता था। पहली चीज़ होती थी मेमोनिक, जो कि कहाँ से आता था, mnemonic, sorry for the word mnemonic. तो ये चीज़ कहाँ से आती थी, ये चीज़ आपके metamask से ही आती थी। आपका जो अकाउंट होता था, आपका जो प्राइवेट की होती थी, उसका आप यहाँ पे यूज़ करते थे, प्लस फिर आप यूज़ करते थे यहाँ पे रॉप्स्टिन टेस्ट नेटवर्क, मतलब कि जो आपके infura है उसका यूज़ करते थे। तो ये निमोनिक्स के थ्रू क्या होता था, इस निमोनिक के थ्रू जो ट्रांजैक्शन होता था, तो इससे ये पता चलता था कि भाई ये जो कॉन्ट्रैक्ट आप डिप्लॉय कर रहे हो ये पर्सन कौन पर्सन है, क्योंकि आप मेरी प्राइवेट की से ये ट्रांजैक्शन हो रहा है, राइट। तो इस तरह से ये पूरा प्रोसेस होता है। आई होप आप समझ में आया होगा कि metamask कहाँ पे यूज़ होता है, और ये भी समझ में आया होगा कि infura और alchemy कहाँ पे यूज़ होता है। तो अगर आप एक नॉर्मल कंप्यूटर हो और आपको एक नोड से बात करनी है तो उस केस में आपको क्या चाहिए, metamask भी चाहिए, प्लस आपको infura भी चाहिए ताकि आप इस नोड से बात कर सको। मतलब metamask एक वॉलेट है, मतलब metamask क्या कोई भी वॉलेट हो सकता है, मगर आपको कोई ना कोई एंड पॉइंट की ज़रूरत होगी ताकि आप इस नोड से बात कर सको। तो आई होप जो ये खिचड़ी बनी हुई थी infura, alchemy, ganache, truffle, इन सारी चीज़ों को लेके, आई होप ये अब क्लियर हो गई होगी। आपको समझ में आया होगा कि ये सारी सर्विसेज कैसे एक साथ वर्क करती है।
तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे प्लीज़ ज़रूर से लाइक करिएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं रेगुलर बेसिस पे नए नए Videos अपलोड करता हूँ। साथ ही साथ ये हमारी इंस्टाग्राम आईडी है, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, मुझसे आप डायरेक्ट इंटरेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपके मन में कोई डाउट्स होते हैं मतलब Blockchain से रिलेटेड, Blockchain या फिर वेब थ्री से रिलेटेड, आप उसके लिए हमारी डिस्कॉर्ड कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे हम लोग Blockchain के बारे में ही बात करते हैं। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।